तो हलो गाइज वालकम बैक चुमेश यालन लोफियर एक्सप्रेमेंट तो गाइज बसंत आ चुकि यह हर तरफ पतंग बाजी की जा रही है आपका भी दिल कर रहा है कि एक पतंग उड़ाएं लेकिन पतंग है नहीं कहां से लाएं शौब से मिलती है बहुत महंगी है अफॉ तो होगी जो कहा है आसानी से शौब से दो रुबे का मिल जाता है एक नलकी की एक इस तरह के स्टैपलर की तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले पेपर को यहां से पकड़े हैं और यहां से फोल्ड कर दें और यहां से अच्छी तरह से दबा दें पिर इसको दोबारा से से करने के लिए यहां से फिर फोल्ड करें और यहां से हलका सा दबाना है पूरा नहीं दबा देना बस अलका सा ही दबाना है फिर यह उपन करने के बाद जो हमने यह सेंटर मार्क लगाया है वहां पर यहां से पकड़ कर इससे दुबारा सेंटर करना है और यहां से भी हलका स और यहां से स्ट्राइब कर देना है और दूसरी जो दूसरा जो उनने सेंटर पॉइंट लगाया था तोड़ा सा उपर एक और स्ट्राइब करना है और यहां पर आगा बांद देना है तो गाई देर आप पेपर काइट बनके तयार है जिसके कीमा सिरफ दो रुपया है तो चलिए जल्दी से इसकी टेस्टिंग करते है तो गाई देख सकते हो यह एक्शली में वर्ट करता है तो गाई जब देख सकती हो यह कितनी दूर जा रहा है तो गाई जिर अब तो यह जीकीन करते हो ना के यह जीज़ बाक्वी में उड़ती है एकदम पतान की तरह ओगाई आप देख सकती है कि अगाई दूर चलिए गरी अगरी से लाइक दूरता करता है बदा जएालो can be jak סबी है क्यों टा था था हम् क्यों टा था हम् क्यों टा स्बुष मे जाजए हम् जाजए क्यों मैं ङे को पर था तो आपने देखा यह चीज कितने अच्छे तरीके से उड़ती है यह एक सुस्ते वाली काइट है जिसे हमने पेपर से बनाया जिसकी कीमत सुर्फ दो रुपए है जब मैंने इसे पहली मरत बनाया तो मुझे यकीन है तो यह अच्छली में उड़ेगी और आपने देखा भी क इतने अच्छे तरीके से उड़ी तो इसे बनाओ और इंज्वाए करो यार बस एक बर वीडियो को लाइक करते जाना